सब्सक्राइब करें बस्ट्री टेक चैनल को और बैल आइकन को दबाएं टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं हूं निखिला और आप देख रहे हैं बस्ट्री टाइक दोस्तों अगर आप कम्पूटर यूजर हैं तो बायोस के बारे में आपने काफी कुछ नाओका बायोस पासफ़र्ट कैसे लगाएं बायोस सैटिंग कर लो कम्पूटर ठीक हो जाएगा एक सक् पता है कि बायोस होता क्या है किसलिए यूज किया जाता है कैसे यूज करते हैं अकर आप धूंड रहे हैं सवालों के जवाब तो यह वीडियो आपके लिए एक दम सही वीडियो है चलिए देखते है कैसे कर हिऊ दोस्तों BIOS, नाम तो सुनाओगा, इसकी फुल फॉर्म होती है Basic Input Output System, यह एक software होता है जो कि motherboard पर एक memory chip में installed होता है, जब आप अपने computer start करते हैं तो BIOS ही वो software होता है जो आपके system को computer को start करने में आपकी help करता है, BIOS एक तरह का firmware है जो कि non-volatile होता है, अब non-volatile means जो कि electrically active नहीं होता, जो electricity पर depend नहीं रहता, इस software में जो भी settings हम save करते हैं, वो हमें computer बंद करके plug निकाल के वापिस on करने पर भी वैसी ही में जैसे पहले थी, कई लोग BIOS को basic integrated operating system या फिर built-in operating system भी बोलते हैं, जो कि गलत है, BIOS क्या होता है ये तो अब आप समझ गये होंगे, अब सवाल आता है कि BIOS को use क्यों करते हैं, जब computer में जान नहीं होती, मतलब बिना PHP के एक तरफ पढ़ा रहता है, फिर जैसे ही हम supply देते हैं, power button press करते हैं, तो वो BIOS ही है, जो computer को सबसे पहले instruct करता है कि computer को क्या करना है, लाइक computer को booting करने के लिए बोलता है, फिर keyboard control चेक करता है, हर एक hardware को identify करता है, कि हाँ सब ठीक से plugin है या नहीं है, चाहे वो hard drive हो, RAM हो, या फिर CPU, या फिर CD-ROM, वगयरा सब कुछ को चेक करता है, और ये सब करने के बाद, फिर अगला step लेता है, Windows लोड करने का, अगर कुछ भी गरबर होती है, तो computer को on होने से पहले वहीं रोग देता है, है ना कमाल की चीज, मतलब BIOS वो security officer की तरह काम कर रहा है, जो जंक पर जाने से पहले हर हतियार को test कर रहा है, कि हाँ सब ठीक तो है, इसलिए BIOS की need हुई, जिससे हर user को ये पता लग जाए कि हाँ सब ठीक है या नहीं, BIOS की जरुद क्यों पड़ी, हमने ये भी जान लिया, लेकिन कैसे access करते है BIOS को, क्या आपको ये पता है, आप मैंसे mostly लोगों पर ये पता होगा कि BIOS setup utility को हम कैसे open करते है, एक dedicated key आपको दी जाती है, computer का power button on करते ही, उसे दबाते हैं, BIOS setup utility खुल जाता है, जहां से आप अपने according setting decide कर सकते है, BIOS open करने के बाद, अगर हम इसकी availability की बात करें, तो modern computer के सभी motherboards पर BIOS पाया जाता है, कोई फरक नहीं पड़ता है कि आप कौन सी Windows यूज़ कर रहे हो, like XP 7, 8, 10, BIOS आपके लिए आपकी motherboard पर सेवा में हाजर मिलेगा, अगर हम popular BIOS manufacturers की बात करें, तो ये कुछ most popular companies हैं, जो BIOS vendors है, Phonix Technologies, IBM, Dell, Gateway, Biosoft, American Megatrends, Insight Software, अब हो सकता है कि ये सब जानने के बाद, आपकी मन में ये सवाल जरूर आ रहा हो, कि BIOS से आप क्या कर सकते हैं, तो मैं यहां पर आपको help से उनमें change या फिर उन्हें operate कर सकते हैं, like boot order को change करना, BIOS setup को default load करना, यानि कि अगर आपको setting default चाहिए, तो आप उसको load कर सकते हैं, BIOS password को remove परना, BIOS password create करना, date और time system का change करना, floppy drive की settings set करना, hard drives की settings set करना, CD, DVD की settings change करना, आपके system में कितनी amount of memory installed है, ये check करना, boot up status को check करना, computer के logo को enable या disable करना, power supply test करना, CPU के internal cache को enable या फिर disable करना, BIOS की cache को enable या disable करना, CPU setting को change करना, memory setting को change करना, system की voltage को check करना, onboard USB को enable और disable करना, audio को enable, disable करना, floppy controller को disable, enable करना, power button के function को check करना, या फिर change करना, ऐसे काफी सारे जो मैं अपना पर function बता रहा हूं, ये सब हम BIOS setting की हैं, help से change या फिर उनमें edit कर सकते हैं fan speed हो गया system की voltage check करना यह सब हम bios utility software की मदद से check कर सकते हैं as well as उनमें changes भी कर सकते हैं यह सब task आप bios system utility की help से आप perform कर पाते हैं हो सकता है इनमें से काफि साथी setting आपके bios setup utility पर ना हो यह depend करता है कि आप bios software version कौन सा use कर रहे हैं आपको जानकर यह अच्छा लगेगा कि bios software को update भी किया सकता है अगर मैं bios update करने के फायदे की बात करूँ तो इसके काफि सारे फायदे हो सकते हैं like like bios update करने से system की overall performance है वो अच्छी हो सकती है जो compatibility issues है system के साथ वो ठीक हो सकते है बूटिंग time कम हो सकता है और भी बहुत कुछ लेकिन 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 इसके लिए बहुत जरूरी है कि आप किसी expert की सला के साथ ही यह task perform करें अगर आप bios upgrade करने के बारे में सूच रहे हैं फिर update करने के बारे में सूच रहे हैं यह बहुत जरूरी है कि आप अपने motherboard की compatible bios software को यूज करें अगर ऐसा नहीं करते हैं आप या फिर कुछ grubber हो जाती है तो जैसा कि मैंने आपको बताया bios software वह पहला software है जो system start करता है grubber मतलब system start नहीं होगा इसके जो भी काम करें ध्यान से खेर यह था सब कुछ bios के बारे में आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ ऐसी जानकारी जरूर मिली हो कि जो आपको पहले नहीं पता हो और वह कौन सी जानकारी है यह आप हमें कमेंट करके जुरूर बताईएगा वीडियो अच्छा है तो लाइक करें अपने दोस्तों के नए है इस चैनल पर तुसको सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक साथ अब तक लिए धन्यवाद जय हैं